Hii Everyone, SOL के स्टूडेंट काफ़ी क्वेरी कर रहे हैं Exam Duration के रिगार्डिंग। कुछ कोर्सेज डेट शीट में ऐसे हैं जिनके एग्ज़ाम तीन घंटे के रखे गए हैं और कुछ कोर्सेज ऐसे हैं जिनके एग्ज़ाम दो घंटे के रखे गए हैं। आखिर क्या वजह है, क्या डेट शीट में कोई टेक्निकल फॉल्ट है, क्या नहीं है, चलिए डिस्कस करते हैं। देखिए, सबसे पहली चीज़, डेट शीट में कोई भी फॉल्ट आपके नहीं है। जो एग्ज़ाम आपके दो घंटे के रखे गए हैं वो जेन्युइनली दो घंटे के ही होंगे और जो एग्ज़ाम आपके तीन घंटे के रखे गए हैं वो तीन घंटे के ही होंगे। जैसे मैं एक डेट शीट डाउनलोड कर लेता हूँ बीए प्रोग्राम की, तो डेट शीट में अब मैंने डाउनलोड तो बीए प्रोग्राम की डेट शीट करी है, लेकिन आपका कोर्स कोई सा भी हो, एबिलिटी इन्हांसमेंट ईवीएस का एग्ज़ाम दो घंटे का रखा है उन लोगों ने, ठीक है जी। और नीचे स्क्रॉल करते हैं तो इसके लिए इन्हांसमेंट में जो सब्जेक्ट्स हैं फाइनेंस फॉर एवरीवन या कम्युनिकेशन, इनके एग्ज़ाम भी दो घंटे के रखे हैं, ठीक है जी। और इसके अलावा जो वैल्यू एडिड कोर्सेज हैं जिसमें आपका रीडिंग इंडियन फिक्शन या भारतीय भक्ति या कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज़ या फिर योगा वाला, योगा वाला सब्जेक्ट इसमें नहीं है लेकिन वो ऐड हो चुका है, वो करेक्शन हो चुकी है डेट शीट में, उसके ऊपर मैंने एक वीडियो भी बनाई थी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। तो कुल मिला के बात यह है, आपके पास टोटल सात सब्जेक्ट सेमेस्टर वन में रहेंगे। इन सात में से तीन सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनके एग्ज़ाम दो घंटे के हैं और बाकी के चार सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनके एग्ज़ाम तीन घंटे के हैं। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, वैल्यू एडिड कोर्स, स्किल इन्हांसमेंट कोर्स और एबिलिटी इन्हांसमेंट कोर्स, ये तीन कैटेगरी ऐसी हैं जिनके एग्ज़ाम दो घंटे के रखे हैं यूनिवर्सिटी ने। इसका रीज़न ये है कि ये जो पेपर के एग्ज़ाम हैं इनकी मार्किंग कम होगी। मार्किंग कम होने का मतलब ये है जो आपके बाकी के दूसरे सब्जेक्ट हैं, जो बाकी के आपके चार सब्जेक्ट हैं जो कि तीन घंटे के होंगे, जिसमें आपके तीन मेन सब्जेक्ट डिसिप्लिन के हैं और एक जनरिक का है, ये तीन घंटे के पेपर्स होंगे। इन पेपर्स का जो ड्यूरेशन तीन घंटे का है और ये पेपर्स आपके सेवेंटी फाइव मार्क्स के होंगे। लेकिन जो पेपर दो घंटे के रखे हैं यूनिवर्सिटी ने, वो पेपर आपके होंगे मोस्ट लाइकली पचास मार्क्स के, ठीक है, वो पचास मार्क्स के पेपर होंगे आपके। इसलिए यही वजह है कि ये पेपर दो घंटे के रखे हैं। और ये चीज़ सिर्फ आप SOL की डेट शीट में नहीं, जो रेगुलर कॉलेजेस की डेट शीट निकली है उसमें भी सेम चीज़ रखी गई है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ SOL की डेट शीट में ऐसा रखा गया है इन लोगों ने, नहीं, ये जो रेगुलर की डेट शीट है उसमें भी ये चीज़ ऐसी ही रखी गई है। तो आप ये चीज़ अपने माइंड से निकाल दीजिए कि डेट शीट में कोई एरर है। एक बार आप देख भी सकते हैं, जैसे मैं एबिलिटी इन्हांसमेंट में that suppose करो, ये देखो, ये डाउनलोड करता हूँ, ये रेगुलर सोल और Ncweb की है। मैंने बीए प्रोग्राम की पीडीएफ खोली थी। ये देखिए रेगुलर की जो डेट शीट है इसमें भी एग्ज़ाम नौ से ग्यारह का दो घंटे का रखा गया है। तो रीज़न वही है कि इस ये जो सब्जेक्ट्स हैं एबिलिटी इन्हांसमेंट, स्किल इन्हांसमेंट और वैल्यू एडिड कोर्सेज जो रखे गए हैं, ये पेपर दो घंटे के होंगे। और बाकी के जो डिसिप्लिन सब्जेक्ट्स हैं उसके अलावा जो जेनरिक इलेक्टिव कैटेगरी के सब्जेक्ट्स हैं, इनके पेपर जो तीन घंटे के रखे गए हैं, इन पेपर के जो मतलब ये जो पेपर होंगे ये आपके 75 मार्क्स के रखे गए हैं। यही रीज़न है, जो रीज़न है वो मैं आपको बता चुका हूँ। I hope ये वीडियो आपको यूज़फुल लगी हो, तो वीडियो को शेयर करिएगा। Thank you.